अटल सेतु नव्हा शेवा सी लिंक, है ना, जिसको छोटी भाषा में कहा जाता है Atal Setu, one of the India's greatest engineering marvel, जिसको Mumbai trans harbour sea link भी कहा जाता है। Most important topic of today's current affairs is this only, क्योंकि इसमें एक ऐसी टेक्नोलॉजी का प्रयोग किया गया है जो अभी तक इंडिया में कहीं पर भी मौजूद नहीं है और वो पैसों से रिलेटेड है। तो थोड़ा सा वीडियो में बने रहिए कि भाई क्या चीज बताने जा रहा हूं। हाल ही में प्राइम मिनिस्टर मोदी ने अटल सेतु नवा, नवा शेवा अटल सेतु जो है उसको लॉन्च किया है बिटवीन सेवरी एंड नवहा, राइट, जिसको Mumbai trans harbour link MTHL के नाम से भी जाना जा रहा है। और 21.8 किलोमीटर लंबा ये ब्रिज है जो 16.5 किलोमीटर कहां है, ओवर द सी बनाया हुआ है, राइट। मैप में आपको <clears throat> समझाता हूं कि ये मैप ये क्या चीज है, इसको समझिए। ये है आप लोगों का <coughs> ओल्ड मुंबई एंड ये है नवी मुंबई, न्यू मुंबई, राइट। तो नव, पुरानी मुंबई में एक जगह है जिसका नाम है सेवरी, राइट, और सेवरी से होते हुए एक ब्रिज बनाया गया है जो ज्वाइन कर रहा है चिरले को, राइट। सो सेवरी से चिरले के बीच ये ब्रिज बनाया गया है जो करीबन करीबन 22 किलोमीटर का है, जिसमें से 17 किलोमीटर सी पे है और बाकी रिमेनिंग किलोमीटर जो है 5 किलोमीटर जो है वो आपके लैंड पर मौजूद हैं, यहां पर मौजूद हैं, राइट। अब आप देखिए, अगर आप इस मैप को ध्यान से देखेंगे, मैं थोड़ा सा हट जाता हूं स्क्रीन से, कि आप लोग अगर इस मैप को देखेंगे तो आप देखिए कि कितने सारे प्रोजेक्ट्स केवल और केवल इस एक ब्रिज से कई चीजों में हमारा इकोनॉमिकली कितना फायदा हो रहा है। देखिए, ये मुंबई जवाहरलाल नेहरू पोर्ट रोड यहां पर मौजूद है, यहां पर आप लोगों का जवाहरलाल नेहरू पोर्ट है, सॉरी ये आपका एसईजेड है, ये जवाहरलाल नेहरू पोर्ट है। यहाँ पे Navi Mumbai international airport already planned है, बन रहा है, तो यहाँ पे कनेक्टिविटी अच्छी होगी। ये आपके देश के कई सारे पुणे की तरफ जाने वाले बड़े-बड़े हाईवे हैं। ये आप लोगों का थाने क्रिक ब्रिज है, नवी मुंबई को यहाँ से कनेक्ट करता हुआ ईस्टर्न फ्रीवे है, सायन पानवेल हाईवे है, मुंबई पुणे एक्सप्रेसवे है, ये भी अभी हाल ही में खुला था, थोड़े समय पहले ही, कुछ सालों पहले खुला था। तो एक इससे कितनी बड़ी कनेक्टिविटी हो जाती है, क्योंकि पहले ये पूरा घूम के यहां से आना पड़ता था, तो करीबन करीबन इसमें समय लगता था 1 आवर। इसके फीचर्स देखते हैं तब आपको और ज्यादा मजा आएगा कि फीचर्स क्या हैं। सबसे पहला, the first feature is the bridge is expected to witness 70,000 vehicles daily. 70,000 vehicles every day इस हार्बर से होते हुए पहुंचेंगे चिरले तक या चिरले से सेवरी तक पहुंचेंगे। सत्तर हजार व्हीकल्स डेली अप डाउन करेंगे और मुंबई और नवी मुंबई को ये कनेक्ट करेगा, राइट। सेकंड, ये आपकी कॉपी में नोट होना चाहिए, it is the longest sea bridge in India, right. ये इंडिया का लॉन्गेस्ट सी ब्रिज है और इसने एक और हमारे पुराने ब्रिज को हराकर उसको सेकंड नंबर पर डाल दिया है। वो सेकंड लॉन्गेस्ट ब्रिज है डॉक्टर भूपेन हजारिका ब्रिज, जो मौजूद है आसाम के अंदर मौजूद है। और आपको जान के हैरानी होगी कि इंडिया का ये इंफ्रास्ट्रक्चर दुनिया के टेंथ लॉन्गेस्ट सी ब्रिज का भी हिस्सा बन चुका है। मतलब अगर हम बात करें दुनिया के दस बड़े सी ब्रिजेस की तो उसमें से दसवां नंबर इंडिया का है। मतलब India is doing tremendous growth in the infrastructure area. हालांकि फर्स्ट नंबर पे जो है उसके साथ कंपीट करने में बड़ा दिक्कत है। मैं अभी बताऊंगा कि फर्स्ट नंबर पर कौन है नेक्स्ट स्लाइड में, जो दुनिया का सबसे बड़ा लॉन्गेस्ट ब्रिज है। उसके बाद चाइना वगैरह कई सारे हैं, तो हमें कहीं कॉम्पीट करना, बट हमें शुरुआत तो करनी पड़ेगी। आज हमने शुरुआत की है कि दुनिया की टेंथ लॉन्गेस्ट सी ब्रिज हमने बना दिया है। आज दसवें पे बना है, कल हम लोग आठवां, पांचवा, चौथा, एक फर्स्ट नंबर का भी बनाएंगे, पर आज तो करेंगे। तीसरा feature, it is expected to alleviate, alleviate मतलब खत्म करना, traffic congestion, promote economic development and reduce travel time from Sewri and Chirle to just fifteen to twenty minutes. Earlier कितना था ये भी जान लीजिए ताकि आपको पता चले पंद्रह से बीस मिनट क्या है। अर्लियर था वन आवर, एक घंटा, और अगर पूरा जीपीएस के थ्रू बताऊं तो सिक्सटी वन मिनट्स, एक घंटा एक मिनट। सोचिए, सोचिए टाइम का कंजम्पशन कितना होता होगा। एक घंटे तक आदमी चल रहा है गाड़ी में और अब केवल पंद्रह से बीस मिनट में पहुंच रहा है। सौ की स्पीड से गाड़ी भाग रही है, राइट। इतना ब्यूटीफुल ये हाईवे है, इतना ब्यूटीफुल, आप जरा तस्वीर देखिए, है ना। One hour travel time will be saved, कितनी बड़ी बात है। अब इस प्रोजेक्ट को दो टेक्नोलॉजी के थ्रू बनाया गया। इस प्रोजेक्ट के दो बड़ी टेक्नोलॉजी है। पहला, this is the first project in India, जो मैं पहले बता रहा था, this is the first project in India जिसने क्या शुरू किया, जरा इसको हटा देता हूं, which has started open road tolling system. Trolling मत लिख देना यार, ओपन रोड टोलिंग सिस्टम मतलब अभी आप लोग ट्रेडिशनली टोल कैसे पे करते थे? टोल गेट आता था, वहां पर आपका फास्टैग चिपकाया हुआ है, वो आपको देखेगा, फास्टैग आपको स्कैन करेगा, आपके बैलेंस होगा तो आपकी और दरवाजा खुल जाएगा, बैलेंस नहीं होगा तो आपको डबल पे करके आगे निकलना होगा। This is how the traditional highway, the traditional toll plazas work, but this is the first project in India जहां पर आपके टोल गेट्स लगे ही नहीं है। Can you imagine? There are no toll gates, there are high speed cameras installed.
कैमरा वहां पे लगे हुए हैं और वो आपके मॉनिटरिंग करते रहेंगे, हाँ भाई ये गाड़ी है, ये नंबर था, ये इसका फास्टैग था, इसका इतना पैसा अभी काट लो, इसका इतना पैसा अभी काट लो। तो 16 किलोमीटर में तीन चार जितने भी होंगे वो आपके टोल टैक्स ऑटोमेटिक कट जाएंगे, आपको बीच में कहीं रुकना ही नहीं है। Just imagine what I am saying, आपको 16 किलोमीटर या 22 किलोमीटर बीच में कहीं रुकना ही नहीं है, ऑटोमेटिक आपका टोल कट जाएगा, कोई टोल बूथ ही नहीं है। सोचिए, इंडिया में पहला सिस्टम, ये नितिन गडकरी साहब ने, the highway man of India ने आज से साल भर पहले ही कह दिया था कि हम इस टेक्नोलॉजी पे काम कर रहे हैं कि आपको टोल बूथ की भी जरूरत नहीं पड़ेगी, आपके गाड़ी का नंबर देखते हम लोग वैसे ही टोल काट लेंगे। मैंने कहा बहुत बढ़िया यार, काटने का तरीका बहुत बढ़िया है, टोल, टोल की बात कर रहा हूं, है ना। <laughs> चलिए last feature, for the first time in India orthotropic steel deck technology is used. इसका मतलब होता है कि एक लाइट वेट स्टील को बनाना और उसको लिंक्स के थ्रू, जॉइंट्स के थ्रू कनेक्ट करना, जिससे उसकी स्टेबिलिटी बहुत बढ़िया रहे, प्लस वो लाइट वेट भी बना रहे। तो ऑर्थोट्रॉपिक स्टील डेक टेक्नोलॉजी को इसमें यूज किया गया है, राइट। स्टील डेक टेक्नोलॉजी को इसमें यूज किया गया है, राइट। अब नेक्स्ट देखते हैं कि भाई दुनिया का सबसे बड़ा हाईवे कौन सा है जो मैं आपको बता रहा हूं, ओवरसीज हाईवे ऑफ यूएसए, दुनिया का लॉन्गेस्ट सी ब्रिज है। कितना बड़ा है भैया? 161 किलोमीटर लंबा सी ब्रिज है ये, राइट, 161। इंडिया का कितना है? 16 किलोमीटर ही है सी पे। अभी तो हमें कई गुना ज्यादा जाना है, कई गुना। कितना गुना ज्यादा जाना है इमेजिन करके देखिए, 100 किलोमीटर से भी ज्यादा। ये 161 किलोमीटर है बड़ा, और हम अभी 16 किलोमीटर हमने सी पे बनाए, इन टोटल 22 बनाया है। तो this is a very great start and India has to go miles before the sunset and we will go it, we will surely go it. हम कोई अमेरिका से पीछे हैं क्या? बिल्कुल भी नहीं, हम लोग भी कर सकते हैं और करके दिखाएंगे हम लोग। अगर आपको हमारी क्लास अच्छी लग रही है, हमारा प्लेटफॉर्म अच्छा लग रहा है, तो हमारे लिए एक छोटा सा कमेंट और अपने दोस्तों को ये वीडियो ज़रूर शेयर करें। क्लासेस को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।